नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari और politics of chaudhar का जो आज का वीडियो है दोस्तों, इसमें हम साढौरा विधानसभा के चुनावी इतिहास को जानेंगे। और ये जो वीडियो होगा दोस्तों, ये इस सीरीज का politics of chaudhar का लास्ट वीडियो है। अब आप haribhoomi tv पर haryana के जो 90 के 90 विधानसभा क्षेत्र हैं उनका चुनावी इतिहास आप एक साथ देख सकते हैं और सभी जो लोकसभा सीटें हैं 10 की 10 उनका भी चुनावी इतिहास एक साथ haribhoomi tv पे देख सकते हैं। इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप उस पर जाएंगे तो ये सारे वीडियो आप देख सकते हैं। साढौरा इस सीरीज का अंतिम वीडियो है दोस्तों। और साढौरा के चुनावी इतिहास पर अगर बात करें तो उन्नीस सौ सत्तावन के इसमें चुनाव में ये अस्तित्व में आया था और उद्योगपति देवदत्त पुरी कांग्रेस के विधायक बने थे। पुरी साहब उन्नीस सौ बावन में जगाधरी से भी विधायक चुने गए थे। उन्नीस सौ बासठ में कांग्रेस के गुलाब सिंह विजयी हुए और अगले तीन चुनाव में फिर साढौरा नाम की कोई सीट अस्तित्व में नहीं थी। उन्नीस सौ सतहत्तर में यह क्षेत्र दोबारा से अस्तित्व में आया, लेकिन आरक्षित कर दिया गया। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी प्रत्याशी भागमल ने कांग्रेस के प्रभुराम को पराजित करके विजय हासिल की और अगले दो चुनाव भी भागमल ने ही यहां से जीत दर्ज की। उन्नीस सौ बयासी में चौधरी भागमल भाजपा प्रत्याशी के रूप में जीते और कांग्रेस के प्रभुराम जी को दस वोटों से हराया। जीत हार का ये अंतर एक कीर्तिमान बना दोस्तों। और ये रिकॉर्ड जाके फिर दो हज़ार चौदह में राई विधानसभा में टूटा। राई में कांग्रेस के जयतीर्थ दहिया जी ने इनेलो प्रत्याशी को मात्र तीन वोटों से हराया था। उन्नीस सौ सतासी में वे निर्दलीय चुनाव लड़े और कांग्रेस के शेर सिंह जी को उन्होंने हरा दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में निर्दलीय शेर सिंह जी ने जनता पार्टी के रामजी लाल को पटकनी देकर जीत हासिल की और उन्नीस सौ छियानवे में समता पार्टी के रामजी लाल ने निर्दलीय दीपचंद जी को शिकस्त दी। साल दो हज़ार में बलवंत सिंह जो इनेलो के प्रत्याशी थे, उन्होंने कांग्रेस के दीपचंद जी को हराया। दो हज़ार पाँच में इनेलो के बलवंत सिंह जी ने निर्दलीय दीपचंद जी को पराजित किया और दो हज़ार नौ में कांग्रेस के राजपाल सिंह जी ने विजय हासिल की, उन्होंने इनेलो के बलवंत सिंह जी को पराजित किया। बसपा के रवि भूषण तीसरे नंबर पर इस चुनाव में रहे थे। साल दो हज़ार चौदह में बलवंत सिंह इनेलो छोड़कर भाजपा ही हो गए और भाजपा से उन्होंने चुनाव लड़ा और उन्होंने इनेलो की पिंकी छिब्बर को पराजित किया। कांग्रेस के राजपाल सिंह तीसरे नंबर पर रहे। इसके बाद चुनाव आता है दो हज़ार उन्नीस का। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में कांग्रेस ने रेणुबाला को टिकट दी और रेणुबाला जी ने भाजपा के बलवंत सिंह जी को हरा के विधानसभा का अपना रास्ता तय किया। बसपा के सहीराम तीसरे नंबर पर रहे। ये था दोस्तों साढौरा का चुनावी इतिहास। दो हज़ार चौबीस में साढौरा हलके से कौन विधायक चुना जा सकता, आप कमेंट करके बता सकते हैं।
विधानसभाओं का और लोकसभा का इतिहास कंप्लीट होने के बाद इस सीरीज को मैं यहीं पे इसका समापन कर रहा हूं। अब आगे कोई नई सीरीज और लेके आऊंगा। और कुछ साथी ये सुझाव भी दे रहे हैं कि जो हलके खत्म हो गए हैं, जैसे मुढ़ाल एक हलका होता था, इसके अलावा बहुत सारे हलके 2008 में खत्म हो गए, लेकिन haryana के बहुत महत्वपूर्ण हलके थे, उनका चुनावी इतिहास का भी एक एक वीडियो मैं जल्दी जल्दी करके खत्म करने की कोशिश करूंगा। 3 बजे राजनीति की बातों में मुलाकात होती रहेगी। जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। साढौरा के अपने जो चुनावी अनुमान है 2024 के, वो भी आप जरूर कमेंट करके बताएं। शुक्रिया, नमस्कार।